दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार चटपटी आम की हरी चटनी की रेसिपी। इस चटनी को आप किसी भी स्नैक्स रेसिपी, चाट, दही भल्ला किसी के भी साथ खा सकते हैं। स्नैक्स रेसिपी में जैसे कि समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी या फिर सैंडविच के साथ खा सकते हैं, क्योंकि इस तरह से हरी चटनी के साथ किसी भी स्नैक्स रेसिपी का स्वाद डबल हो जाता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इस चटनी को 10 से 12 दिन फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं नीलम और neelam's kitchen food में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए चटपटी चटनी बनाना स्टार्ट करते हैं। चटपटी तीखी आम की हरी चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप हरा धनिया लिया है। धनिया को मैंने अच्छे से साफ करने के बाद पानी से धो लिया है। धनिया में जो बड़े और मोटे डंठल होते हैं उनको मैंने हटा दिया है और इसमें जो छोटे और सॉफ्ट डंठल हैं उनको मैंने नहीं हटाया है, आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, धनिया को मिक्सी के जार में डाल देंगे। साथ ही दो हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिर्च को हम इस तरह से तोड़कर डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पर आधा कप मिंट लीव यानी कि पुदीना की पत्तियाँ ली हैं। पुदीना की डंडियों को मैंने हटा लिया है और साफ पानी से धो लिया है। इसे भी हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं। पुदीना को आप दो तीन बार पानी से अच्छे से साफ कर लीजिएगा, क्योंकि पुदीना के ऊपर भी मिट्टी वगैरह लगी रहती है। पाँच छः छिली हुई लहसुन की कलियां डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। एक इंच डालेंगे अदरक। अदरक के मैंने टुकड़े कर लिए हैं। अब मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज का कच्चा आम लिया है और आम का छिलका हटाने के बाद आम को मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये चटनी अच्छे से पिस जाए। जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें चटनी को बारीक पीस लेना है। अगर आपको दरदरी चटनी पसंद है तो आप इसे दरदरा पीस लीजिए। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। दोस्तों, आप चटनी का कलर देख रहे हैं कितना बढ़िया लग रहा है और मैंने ये चटनी बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है। आप चाहें तो इसमें साबुत जीरा और मूंगफली भी ऐड कर सकते हैं, पर मुझे ये चटनी इसी तरह से सिंपल पसंद है। तो ये हमारी बहुत टेस्टी चटपटी तीखी खट्टी खट्टी आम की चटनी बनकर रेडी है। आप इस चटनी को किसी भी कांच की शीशी में भरकर रख लीजिए। तो दोस्तों, आप इस तरह से आम की चटनी को ट्राई कीजिएगा और मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको ये चटनी कैसी लगी। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.